नाजरे असलम्ने को आप यूट्यूब जान देख रहे हैं आज की इस वीडियो में शाइद काना बासी साहब ने बड़ा इंकिशाफ किया है कि आप पार्टी छोड़ने जा रहे हैं पीटी एक जोएन करने जा रहे हैं देखिए इस वीडियो में जहां पर मुल्के मसायल की बात उनके हल की बात हो सके और जहां पर किसी पर तनकीद नहों किसी की तारीफ नहों जी एक डिबेट हो और वो नाउन पार्टीजन हो वो किसी प्रिटिकल पार्टी की नहों सब आगर बात कर सकते हैं तो फिर हमने कुछ टाइम लग गया जून ज पिशावर में किया और मुशत जिए क्षी जियां जुज तॅस जबी पिशावर में किया जिए मिफतासाभ आपके साथ नुो गिंटे से ज्यादा कप Benny आपकरें प्रिटा मेंस घृंचर से हाल係 को गया लोगका बेटे थे पिशावर में पांज जिएंट हीए क्राची में 12 घंटे के रोटिस पे हमने एक प्रोग्राम किया सर उसमें जो हॉल था वो छोटा पढ़ गया दूसरा भी छोटा पढ़ गया इतने तकीमन में खाला हजार बारा सो लोग आए और ये कॉलिटी लोग जो फील करते हैं कॉलिटी आउडियंस थी पढ़ा लिखा तब जी और कर कराशी में आप यकीन करें कि जो हमने पहला प्रोग्राम किया था हभीब इनुवर्स्टी में उसमें मिरहारा के पाक्स्तान के अगर 20 बड़े बिजनसमें को आप ले लें हाइस टैक्सपेर्ट को तुमें से 10-12 वाँ बैठे हुए और पूरा वक बैठे लें लोग बड़ कि आप मुल्के मसायल की बात करें अवाम की तकलीफ की बात करें उनकी हल तराश करें तो इसमें अपकी अपनी प्लिटिकल पार्टी जागी है नहीं जागी मादब आपका री-मैजिनेशन का कॉंसेप्त तो बड़ा जबरदास्त है जी बट अगें पीपल वार इन पार का पीडिट सरफ ले लें उसे बीचे मत जाएं हर प्रिडिकल पार्ट पार्ट रिक्त-डार में रह चुकी। ऐसा ही है OR क्या वो मसायल कर सकें नहीं कर सकें इसलिए आज जो भी उनके पास हल है भो नाकाफी है जो इनकी सलाहियत है वो नाकाफी है क्लेक्टि आपकितिक्स मुस्लिक नून का हिस्सा है जी मैं पहले से हूच जी पहले से हूच पैंप तीस साल से बहुत अर्से से हैं और आपका ये ये जो फोरम है क्या इसकी एकसेप्टबिलिटी है पीमलाइब के बैनर के अदर निकिसी ने शकायत नहीं की नौशीर साब को पता है इस चीस जी सब क पता है और भुष हैं उसके बनायां या ने खुष हैं जान मुझा भातिर्म नहीं है मिरहाँ लोंनी कभी अपनी अधाय के इजाहर से रोका नहीं है मैंने पहले का है हमने ना किसी पर तन्कीद कर निया ना थारीफ कर निया टो मंकि टोր मुल के मसायल की जहां पर बात हो उस पर तो कोई तनकीद की गुजाइश नहीं है। आने वाले एलेक्शन में पार्टिस्पेट कर रहे हैं। देखिए मैंने पहले भी कह दिया है कि मुझे ये एलेक्शन जो हैं ये बे-मकसद नदर आ रहे हैं। यह आप कंटेस्ट नहीं करेंगे। नहीं कंटेस्ट की बात हैं। कंटेस्ट नहीं होता है, मैं 35 साल से लेक्शन कंटेस्ट कर रहा हूं। यह फैसले आपकी हलके के अवाम करते हैं। कि कौन लड़ेगा और कैसे लड़ेगा। लेकिन मैंने अपनी राय का इजहार करने का हंक तो मुझे हासल है। तो मैं यह आज बात कर रहा हूं। जो मैंने पहले कभी नहीं की। पिछले 35 साल में नहीं की। कि हमेशा जब भी मुल्कें अंदर मसाइल हो। एक स्यासत में कश्मकश हो, जमूद हो। मुझे के मसाइल हो। तो उसका हाल एलेक्शन होता है। मुझे इस हाल में इस एलेक्शन में हाल वाचिए। आप लोगों ने शाहिद खावकान अबासी साहब को सुना हो। जो के पिप नून लीग के सीनियर तरीन रहनमा है और साबिक वजीर आजम है। उन्होंने खरे-खरे बाते की हैं उन्होंने पाकिस्तान के लिए और वो सही अपने ख्यालात के खाहर करते हैं। और इसी वज़ा से नून लीग में काफी एक्तलाफाद पाय जाते हैं। कुछ लोग सीनियर तरीन लोग हैं जैसे शाहिद खुर्वान अबासी झाहिए हैं। और उनकी राए काफी मुस्बत होती है और अभी तक आपको जैसे के मालूम है उनके मुकदमे जो है अभी तक वो मुकदमों को फेस कर रहे हैं और तुमाम बाकी जितने भी लोग हैं वो बरी भी हो चुके हैं कुसी होको ने तना मिल चुका है लेकिन एलन जी केस में शायद क कानपासित ताप जूँ है अभी तक लटके हुए हैं और वो अक्सर कहते भी हैं के नEAP जो है काला कानून हैं इसको खत्म होना चाहिए और क्योंके उनके उपर स्यासी मुक्तमा है उनके अप कडिंग अब यह तो हमें नहीं मालूम के मुक्तमा स्यासी है या कैसा है वो फे जो हैं गर्दिश कर रही थी कि शायद कानवासी साब जो है वो पार्टी चेंज कर रहे हैं या अलग ग्रूप बना रही हैं जिसमें मिफ्ता इसमाइल साथ भी हैं और भी कुछ पीपल्स पार्टी के नाराज रहनमा भी हैं और उनको मिला कर ये ग्रूप तश्कील देंगे या फिर अलग पार्टी बना लेंगे तो ऐसा कुछ नजर तो नहीं आ रहा है लोगर क्योंकि वो सीनियर तरीन रहनमा में का श्मार होता है नून लीग में और एक सलाफात अपनी जगा और लेकिन वो पार्टी को खैरबाद नहीं कह रहे हैं और वो अपने काइद मिया सुनते भी हैं और हमल मिजास से उनको जवाब भी देते हैं और उनके मसाइल को हल करने की कोशिश करते हैं तो लोग इनको पसंद करते हैं इसलिए अलेक्टीबल्स की सियासत अब भी पाकितान में जिन्दा है तो नाजरी आप तक के लिए इतने दौाओं भी याद और नेक्स्ट वीडियो की तक की दिया जाल देजिए अल्हाफिज